यह वही शख्स है जिसने 25 साल पहले सिर्फ 500 रुपए से अपना कारोबार शुरू किया और आज उसी ब्लू पॉटरी के व्यापार को करोड़ों रुपए के लेन देन में तब्दील कर दिया। Institute of marketing and management की ओर से श्रेष्ठ महिला उद्यमी और स्विट्जरलैंड की संस्था ग्लोबल द्वारा दिए गए सम्मान समेत कई पुरस्कारों से नवाजी जा चुकी श्रीमती लीला बोर्डिया को इसी कामयाबी के चलते भारतीय निर्यात संवर्धन परिषद द्वारा दो दो बार प्रमाण पत्र देकर नवाजा गया। जाहिर है इन सम्मान पुरस्कारों ने लीला बोर्डिया की तो हौसला अफजाई की है, दूसरी महिलाओं को भी कुछ कर गुजरने की सीख दी।
पुरस्कार के लिए जब मेरे पास टेलीफोन आया और टेलीग्राम आया तो मुझे विश्वास नहीं हुआ, मुझे लगा शायद कहीं गलत जगह पे वो हो गया है, क्योंकि तब तक मुझे अनुभव ही नहीं था कि भाई कुछ किया है जिसके ज़रिए कि कोई रिकॉग्निशन होगी करके। फिर मैंने अपने हस्बैंड को कहा कि नहीं, पता कीजिए शायद कहीं गलत नहीं हो गया है, पर बहुत अच्छा लगा, बहुत ही अच्छा लगा और सोच सोच में पड़ गई कि अब मेरी जिम्मेवारियां और बढ़ गई हैं।
एक मई 1950 को कलकत्ता के एक प्रवासी राजस्थानी परिवार में जन्मी लीला बोर्डिया विवाह के बाद जयपुर आईं तो ग्रामीण क्षेत्रों में फलती फूलती ब्लू पॉटरी की कला को सात समंदर पार के देशों में लोकप्रिय बनाना उनका प्रमुख उद्देश्य बन गया। महान संत मदर टेरेसा के साथ कलकत्ता में सेवा कार्यों में जुटी रही लीला बोर्डिया की मां ने बचपन से ही उन्हें ऐसे संस्कार दिए कि बड़ी होकर लीला भी सामाजिक कार्यों से जुड़ गईं। सामाजिक कार्यों के दौरान एक छोटे से गाँव कोटचेवर में पहुंची लीला की ब्लू पॉटरी पर एक बार निगाह क्या गई, इसी कला को उन्होंने दुनिया के हर कोने में पहुंचाने और गांव को आत्मनिर्भर बनाने का बीड़ा उठा लिया।
जब काम बढ़ता है तो उत्थान तो वो अपने आप करते हैं, मुझे कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है, मुझे सिर्फ उनको डिज़ाइन इनपुट देना पड़ता है, ज़्यादा से ज़्यादा उनको काम देना पड़ता है।
ऑस्ट्रेलिया की text book business in Asia में अहम स्थान पाने वाली लीला बोर्डिया ने 1978 में एक कंपनी खोल ब्लू पॉटरी के मोती बुंदे, लॉकेट, टॉप्स, गले के हार व अन्य छोटा सामान बनाना शुरू किया और आज इसी काम के बूते न केवल उनका व्यवसाय करोड़ों के लेन देन में बदल गया है, उनकी कर्मस्थली बने कोटचेवर गांव की शक्ल भी बदल गई है।
ये सारा श्रेय ज़्यादा से ज़्यादा जाता है कोट जेवर के ग्रामवासियों को, जिन्होंने कि मेरे में विश्वास जताया अपना, और जैसे जैसे मैं कहती गई वैसे वैसे इस क्राफ्ट के कार्य क्षेत्र में वो आगे बढ़ने के लिए आते थे, मेरे से पूछते थे कि अब क्या करना है आगे।
समाज सेवा के मकसद से गांव देखने निकली लीला ने कारोबार शुरू कर ग्रामीणों को तो आर्थिक दृष्टि से मजबूत बनाया ही, व्यवसायिक जरूरतों और ब्लू पॉटरी को और करीब से समझने के लिए मैक्सिको में पढ़ाई भी की। कई देशों की यात्रा कर चुकी श्रीमती बोर्डिया विश्व स्तरीय बीएड एसोसिएशन से जुड़ने के बाद उसमें हिस्सा लेने वॉशिंगटन गईं। तब कुछ क्षण हताश हो गईं जब प्रेस कॉन्फ्रेंस में उन्हें पत्रकारों के सवालों का सामना करना पड़ा।
ये मेरी बहुत शुरू की स्टेज थी जब मैंने ये काम किया ही किया था, तब की स्टेज थी और मुझे आज भी हंसी तो आती है। इस बात में मुझे ज़्यादा वो लगता है क्या मैं उस लायक थी कि प्रेस कॉन्फ्रेंस की जाए। प्रेस कॉन्फ्रेंस के बाद बहुत इस क्षेत्र को बहुत बढ़ावा भी मिला क्योंकि बहुत लोग जानने भी लगे।
परिवार को पहली प्राथमिकता देने की पक्षधर लीला बोर्डिया चाहती हैं कि हर शख्स अपने आसपास जिंदगी जी रहे लोगों को भी परिवार का ही हिस्सा माने, उनके भले के लिए कार्य करें। ग्रामीण शिल्पियों की मदद से ब्लू पॉटरी के कोई 200 आइटमों को अलग अलग देशों में निर्यात कर रही लीला बोर्डिया इस काम को अपना मिशन मानती हैं। साथ ही यह भी कहती हैं कि व्यवसाय और समाज सेवा से मिलने वाली इस संतुष्टि से बड़ी कोई चीज नहीं।